तो ऐसे ये दोस्तों मेरे पास Realme Narzo 50i smartphone. आपको इस स्मार्टफोन के कुछ Camera की सेटिंग्स बताऊंगा, बेहतरीन सेटिंग्स बताऊंगा, बेहतरीन शॉट्स के लिए। तो आप देखना दोस्तों इस वीडियो को एंड तक, सारे फीचर्स आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा, ये फीचर क्या काम करता है, ये फीचर क्या काम करता है बोलकर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना इस वीडियो को, और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। Camera ऐप ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले मिलता है वीडियो मोड। आप वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो मोड में आना है, इस पर आप क्लिक करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जूम करना है तो आप कम से कम फोर एक्स जूम कर सकते हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और यहाँ पर आप इसके ऊपर एक बार क्लिक करेंगे तो फ्लैशलाइट ऑन हो जाती है वीडियो रिकॉर्डिंग करने से पहले ही। वापस से क्लिक करेंगे तो ऑफ हो जाती है फ्लैशलाइट। इसके अलावा आते हैं अभी नेक्स्ट कैप्चर मोड में। यह दोस्तों नॉर्मल मोड होता है, फोटो मोड होता है ये, और आपको फोटो लेना है तो आप कम से कम फोर एक्स जूम करके फोटोस ले सकते हैं। इसके अलावा आपको इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको फीचर्स मिलते हैं। अपने फेस को आप यहाँ से स्मूथ कर सकते हैं, इसकी कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं, कम भी कर सकते हैं और ब्राइट भी कर सकते हैं अपने फेस को। और ये सारे फीचर्स आप यहाँ पर यूज़ कर लेना। और एच डी आर को यहाँ से ऑन कर सकते हैं या तो ऑफ कर सकते हैं बेहतरीन शॉट्स के लिए। और उसके अलावा यहाँ पर इस पर आपको दो बार क्लिक करना है और ये ग्रीन हो जाता है, मतलब येलो हो जाता है, तो उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है फोटोज क्लिक करते वक्त में। और उसके अलावा यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में आते हैं। ये पोर्ट्रेट मोड क्या होता है, आपको बैकग्राउंड ब्लर करके फोटोज लेना है तो यहाँ पर आपको पोर्ट्रेट मोड में आना है, बैकग्राउंड को ब्लर करके आप यहाँ पर फोटोज ले सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर आप क्लिक करके ये सारे फीचर्स यूज कर सकते हैं, फेस को ब्यूटी कर सकते हैं और ब्राइट कर सकते हैं। और जो पीछे बैकग्राउंड ब्लर हो रहा है उसकी कैपेसिटी को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ से आप कम से कम कर सकते हैं दोस्तों F zero point nine five aperture तक कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा एफ सिक्सटीन एपर्चर कर सकते हैं। ब्लर ज़्यादा होना चाहिए तो कम कर लेना एपर्चर, और कम ब्लर होना चाहिए बैकग्राउंड तो ज़्यादा कर लेना। अपने हिसाब से यहाँ पर आप बैकग्राउंड के ब्लर की कैपेसिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके अलावा आते हैं नेक्स्ट मोर में। मोर में आपको यहाँ पर मिलता है दोस्तों दो फीचर्स खास है यहाँ पर। सबसे पहले है प्रो मोड। ये प्रो मोड क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा डी एस एल आर के सेटिंग्स होते हैं ना, उसी तरह आपके यहाँ पर ये सारे सेटिंग्स मिल जाते हैं इसी प्रो मोड में। यहाँ पर ये डिफॉल्ट है अभी फिलहाल, यहाँ से इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से, कॉन्ट्रास्ट मिला सकते हैं और ये सारे सेटिंग आप कर लेना डी एस एल आर के। और डब्ल्यू बी मतलब वाइट बैलेंस होता है, यहाँ पर कलर्स चेंज कर सकते हैं अपने फोटो के। और I S O भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं अपने ब्राइटनेस के हिसाब से, मतलब लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से। और यहाँ पर ऑटो फोकस है, मैनुअल फोकस है, ये कर सकते हैं। एस मतलब ये शटर स्पीड होता है। और यहाँ पर ये ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर लेना अपने लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से। और यहाँ पर फ्लैश लाइट को ऑन ऑफ कर सकते हैं इस पर क्लिक करके, और आप कम से कम फोर एक्स जूम कर सकते हैं इस प्रो मोड में। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी पैनोरमा है, यहाँ पर ये क्या है, बहुत ही बड़ा प्लेस है और एक ही फोटो में आप पूरे प्लेस को कवर करना चाहते हैं तो इस पैनोरमा मोड में आना है और आने के बाद इस तरह से क्लिक करेंगे तो आपको पूरा प्लेस इस तरह से बता देना है। तो बताएंगे तो अभी देख सकते हैं पूरा प्लेस एक ही फोटो में कवर हो जाता है। उसके अलावा आपके यहाँ पर कैप्चर मोड में आना है, सेटिंग का आइकन दिखता होगा आपको, सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे पहले स्टोरेज पार्ट आपको इसमें आना है। यहाँ पर एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड आप लगाए हैं तो यहाँ पर आपको फ़ोन के नीचे एक मेमोरी कार्ड भी दिखती है, आप मेमोरी कार्ड पर क्लिक करेंगे तो जो भी आप वीडियोस और फोटोज़ लेते हैं इस फोन में रिकॉर्ड करते हैं या शूट करते हैं, वो सारे वीडियोस और फोटोज़ उसी मेमोरी कार्ड में चले जाएंगे फ़ोन की जगह। और उसके ठीक नीचे वॉल्यूम की फंक्शंस आपको यहाँ पर आना है, शूटर है और वॉल्यूम है और जूम है। ये क्या है आपको मैं बता देता हूँ। अब मान लो कि आप कैमरा ऐप ओपन करके इस वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे, शूटर मतलब आप शूटर पर सेलेक्ट करेंगे तो फोटो क्लिक हो जाता है, और वॉल्यूम पर क्लिक करेंगे तो वॉल्यूम कम ज़्यादा होता है, और जूम पर आप आ, क्लिक करके रखेंगे तो कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करने के बाद जूम होता है। ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ पर कर सकते हैं। और यहाँ पर quick capture by double click यहाँ पर आप कर सकते हैं दोस्तों, कैप्चर विद बैक कैमरा कर सकते हैं, कैप्चर विद फ्रंट कैमरा कर सकते हैं, नहीं तो ऑफ आप यहाँ पर कर सकते हैं। और उसके अलावा यहाँ पर है कैमरा साउंड, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं। आप फोटोज लेते वक्त साउंड आता है यहाँ से इसको ऑन करने के बाद में, और सेव लोकेशन पर आप क्लिक करके यहाँ पर इसको भी ऑन कर सकते हैं। और पिक्चर साइज आप यहाँ पर सेलेक्ट करके रख सकते हैं दोस्तों, जो फोटो आप ले रहे हैं उसका साइज कैसे आना चाहिए यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेना अपनी फोटो का साइज। और यहाँ पर पिक्चर क्वालिटी को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, सुपर फाइन रख सकते हैं, फाइन रख सकते हैं, नॉर्मल रख सकते हैं। अगर मैं कहूँ तो आपको सुपर फाइन ही कर लेना है, एकदम हाई क्वालिटी में आएगा। उसके अलावा यहाँ पर ऐड लोगो वाटरमार्क इसको ऑन करेंगे तो किस फोन में आपने फोटो लिया है वो फोन का मॉडल नंबर बता देगा फोटो के ऊपर। और यहाँ पर एड टाइम वाटरमार्क इसको ऑन करेंगे तो किस डेट पर किस टाइम पर आपने फोटो लिया है वो भी बता देगा फोटो के कॉर्नर में डेट एंड टाइम। और काउंट डाउन ड्यूरेशन है यहाँ पर, यहाँ पर आप थ्री सेकंड और टेन सेकंड्स कर सकते हैं। आप थ्री सेकंड्स कर लेंगे तो फोटोज क्लिक करते वक्त इस तरह से तीन सेकंड का टाइम आएगा, उसके बाद में फोटो क्लिक हो जाएगा। ये सेटिंग्स आप यहाँ पर कर सकते हैं। उसी सेटिंग में जाएंगे और आएंगे इस तरह से नीचे, तो यहाँ पर स्माइल शूटर इसको ऑन करेंगे तो आप आ, सेल्फी कैमरा ओपन करके थोड़ा स्माइल करेंगे तो फोटो क्लिक हो जाता है। इस तरह से ये भी फीचर मिल जाता है। और यहाँ पर इसको भी ऑन कर सकते हैं, फेस के ऊपर वो डिटेक्ट रहेगा कैमरा। और उसके अलावा यहाँ पर टचिंग फोटोग्राफ इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर कहीं भी टच करेंगे तो फोटो क्लिक हो जाता है। इस तरह से आप कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों इसी Realme Narzo 50i smartphone की कुछ कैमरा की सेटिंग्स। अगर आपने कुछ गड़बड़ कर दिया, फेल कर दिया सेटिंग, तो आपको रिस्टोर डिफॉल्ट्स पर आपको क्लिक करके यहाँ से डन पर क्लिक कर देना है। जैसे नया स्मार्टफोन लेने के बाद में जैसे सेटिंग थी उसी तरह वापस से हो जाएगी। अगर नहीं होगी तो यहाँ पर आपको लॉन्ग टैप करना है, इन्फो पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको स्टोरेज एंड कैश पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके यहाँ पर क्लियर स्टोरेज पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे नया स्मार्टफोन लेने के बाद में जैसी सेटिंग थी उसी तरह वापस से सेटिंग हो जाएगी कैमरा की। एक और बार वीडियो देखकर आप ये सारे सेटिंग्स कर सकते हैं। और ये रहा दोस्तों आपको कौन सा सेटिंग अच्छा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी, आप क्लिक करके देख सकते हैं। नहीं तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिए, वो वीडियो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा।